किसान भाइयों, गेहूँ की उपज प्रति एकड़ 15 से 20 kivntol कैसे बढ़ाएँ? गेहूँ में Baliya निकलने लगे उस समय कौन सी दवा का छिड़काव हमें करना है? क्या गेहूँ पर Baliya अधिक लंबे और ज़्यादा दाना भराव होने के लिए कोई रासायनिक उर्वरक का छिड़काव करना है? तो आज इस वीडियो पर Baliya अधिक लंबे हो और दाना का भराव अधिक आए और अधिक उत्पादन मिले, इसका आज ए टू जेड जानकारी देने वाला हूँ। तो किसान भाइयों, मैं आपका भाई दोस्त प्यारा चैनल kisanmela चैनल पर आपका स्वागत करता है। तो सबसे पहले किसान भाइयों, गेहूं की खेतों पर हर समय नमी बनाए रखना है। खेत सूख जाए तो उस समय तुरंत सिंचाई करना है। इससे होगा किसान भाइयों कि जो गेहूं है उसे पाला गिरने पर भी यह गेहूं पर पाला का प्रभाव कम पड़ता है। और दूसरा फायदा होगा किसान भाइयों, नमी रहने पर जो गेहूं की Baliya अच्छी से और पूरा Baliya निकलता है, Baliya निकलने में बाधा नहीं पड़ता है। और दाना का भराव और दाना में दूध भरने के समय पानी की अति आवश्यकता होती है, इसलिए इस समय सिंचाई में कमी नहीं करना है। अब genhu ki utpadan बढ़ाने के लिए प्रति एकड़ 15 से 20 kivntol कैसे बढ़ाएँ, इसके लिए पहला काम करना है किसान भाइयों कि Baliya निकलने से पहले PGR plant growth regulator दवा का स्प्रे करना है, जो सबसे बेस्ट पीजीआर दवा है chamatkar biovita BSF company का lihocin। तो ये सबसे बेस्ट प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर दवा है। पीजीआर का काम होता है किसान भाई गेहूं की लंबाई व बढ़वार को नियंत्रित करता है, रोक के रखता है। जो गेहूं की लंबाई बढ़ाने में जो सूक्ष्म पोषक खनिज रासायनिक उर्वरक का उपयोग करता है, उसे गेहूं की Baliya की Baliya का फुटाज निकालने में उसका उपयोग होता है, जो रासायनिक उर्वरक खाद सूक्ष्म पोषक का उपयोग करता है। तो इस प्रकार से किसान भाइयों जो Baliya निकलती है उस पर मदद करता है पीजीआर। तो इसलिए इसका इस्तेमाल करना है, स्प्रे करना है। तो इसका उपयोग दो एम एल पर लीटर पानी में या किसान भाइयों तीस एम एल पंद्रह लीटर पानी में मिलाकर शाम के समय ज़रूर स्प्रे करें। और इसके अलावा रासायनिक उर्वरक खाद का उपयोग करना चाहिए। बहुत से किसान को यह समस्या होती है, तो किसान भाइयों ज़रूर आप रासायनिक खाद उर्वरक का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन वैसे खाद का प्रयोग करना है जो दाना का भराव, दाना में दूध का भराव अधिक हो, जिससे अधिक दाना बढ़े। इसके लिए किसान भाइयों एन पी के जीरो बावन चौंतीस एक किलो को एक लीटर पानी में घोल बनाकर उसे सत्तर से अस्सी लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करना है, या तीस से चालीस किलो पोटास दानेदार का प्रयोग करना है, वह भी सिंचाई के समय। अगर स्प्रे नहीं करते हैं तो उसके जगह में तीस से चालीस किलो पोटास दानेदार फॉर्म पर आता है, उसका सिंचाई के समय करना है। तो इससे गेहूँ की जो दाना होगी वह चमकदार होगा, वजनदार होगा और बड़े आकार का होगा, जिससे गेहूँ का उत्पादन भरपूर मात्रा में आएगी। तो किसान भाइयों, इस प्रकार से तीन चीज़ों का आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो इस वीडियो पर बताया। पहला बताया था कि सिंचाई करना है सही सही टाइम पर। दूसरा बताया था कि पीजीआर का उपयोग करना है और कौन सी बेस्ट पीजीआर है उसको बताया। और तीसरा बताया किसान भाइयों की रासायनिक खाद, वह रासायनिक खाद कौन सा है जिसका आप स्प्रे कर सकते हैं। अगर स्प्रे नहीं करना चाहते हैं तो आपको तीस से चालीस किलो पोटास का प्रयोग करना है और वह भी सिंचाई के समय। तो इस प्रकार से किसान भाइयों आप शेड्यूल अपना सकते हैं और अपने गेहूं की उपज को दो गुनी तीन गुनी बढ़ा सकते हैं, जो हर किसान इस प्रकार से नहीं करते हैं और जो उत्पादन है उससे कमी देखते हैं। तो किसान भाइयों, आज ही से आज इस प्रकार से अपनाएं और अपने गेहूं के उत्पादन को दो गुनी तीन गुनी उत्पादन करें, जिससे genhu ki उपज प्रति एकड़ पंद्रह से बीस क्विंटल निकाल सकते हैं और अच्छा मुनाफा ले सकते हैं अगर ज़्यादा एरिया पर गेहूँ की फ़सल लगाते हैं तो। तो यह थी आज की जानकारी किसान भाइयों। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो पर नई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ, जिससे कि आपको नए नए फ़सलों की जानकारी आप तक अपडेट मिल सके। तो किसान भाइयों, ये थी आज की जानकारी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।